हेलो दोस्तों, मेरा नाम ममता पुनिया है और मैं जो है सुपरवाइज़र के पद पर कार्यरत हूँ। मैं आपको थोड़ा पर्यवेक्षक भर्ती परीक्षा के बारे में बताना चाहती हूँ। यहाँ पर तीन तरह की परीक्षाएं हैं। पर्यवेक्षक महिला आंगनवाड़ी कार्यकर्ता सीधी भर्ती परीक्षा, सुपरवाइजर महिला अधिकारिता सीधी भर्ती परीक्षा और पर्यवेक्षक महिला सीधी भर्ती परीक्षा। अब देखिए कि इनकी जो है, इनका माह जो परीक्षा का है वो बताया जा रहा है कि मार्च अप्रैल के बीच में जो है ये कंडक्ट करवाई जा सकती है। ठीक है, कोई स्पेसिफिक डेट मेंशन नहीं है, परंतु हम किसी डेट का इंतज़ार करें इतना भी हमारे पास में समय नहीं है। तो बिना किसी टाइम को जो है वेस्ट करे हुए करते हुए हम क्या कर सकते हैं, अभी से तैयारी शुरू कर सकते हैं। कुछ लोग पूछते हैं कि मैम कितने टाइम जो है हमें सुपरवाइज़र की तैयारी करनी चाहिए कि हम जो है इस पोस्ट पर जो है आ पाएँ। तो देखिए, कोई अभी अगर आप बहुत लंबे टाइम से तैयारी कर रहे हैं तो that is well and good, ठीक है। लेकिन अगर आपने अब तक भी तैयारी नहीं की है और अब आप सोच रहे हैं कि अभी तो मेरे पास में बहुत कम समय है, तो मुझे लगता है कि कुछ बच्चे जो है वो बहुत लिमिटेड टाइम में भी कुछ बहुत अच्छा कर सकते हैं। सबसे ज़्यादा किसी भी परीक्षा के अंदर ज़रूरी चीज़ क्या होती है कि जो लास्ट के तीन से चार महीने हैं ना, उनको हम कैसे यूटिलाइज करते हैं, वो सबसे ज़्यादा ज़रूरी होता है। आप ऐसे देख पाएंगे कि कुछ बहुत सारे जैसे आईआरएस ऑफिसर वगैरह है, आईपीएस ऑफिसर भी होते हैं, वो आईएएस भी पोस्ट जो है वो पाने के लिए दोबारा से परीक्षा देते हैं, परंतु कई बार उनका प्रीलिम भी क्वालिफाई नहीं होता है। वो क्यों नहीं हो पाता है? क्योंकि उनको उतना टाइम नहीं मिल पाता है, वो थोड़ा बिजी हो जाते हैं। तो लास्ट के जो दो तीन महीने हैं किसी भी परीक्षा से पहले के, वो मैं आपको बार बार बताना चाह रही हूँ कि वो सबसे ज़्यादा क्रूशियल होते हैं। अगर मैं अपनी बात करूं तो जब मैंने ये परीक्षा दी थी तो मुझे जैसे सुपरवाइजर महिला अधिकारिता भर्ती परीक्षा जब मैंने 2018 के अंदर दी थी तो मुझे इस परीक्षा के बारे में कोई भी जानकारी नहीं थी। मुझे ऐसे लगता था कि जो विभाग है वो भी सामाजिक एंड न्याय वाला जो है हमारा विभाग है, कार्य के बारे में तो मुझे कुछ पता ही नहीं था। ये साथिन जो है यहाँ पर कार्य करती है हर ग्राम पंचायत पे, उनका जो सुपरविजन है वो सुपरवाइजर करती है, इसके बारे में भी मुझे कोई आइडिया नहीं था। बट मेरा क्या हुआ था ना कि मुझे मेरे भैया ने बताया था कि कुछ पीडीएफ्स भेजी थी कि ये फॉर्म फिल करने हैं, जैसे कांस्टेबल का था, एलडीसी का था, सुपरवाइजर का था, तो बस वो मैंने फॉर्म भर दिया था कि ओके। उसके बाद में बाकी जैसे जैसे परीक्षाएं होती गई, जैसे कांस्टेबल की हो गई, एलडीसी की हो गई, एसआई की हो गई, आरएएस प्रीलिम हो गया, रिटर्न में मेरे सारे के सारे जो पेपर है वो मेरे क्लियर थे, लेकिन उसके बाद में मेन ये था कि इसमें सिर्फ एक ही पेपर जो है वो चाहिए था कि आपको वो आपका क्लियर हो एंड then ये डायरेक्ट जो है वो रिक्रूटमेंट थी। तो अभी इसमें क्या हुआ ना कि फिर मुझे अचानक से कि अच्छा अभी आरएएस की प्रीलिम भी है परीक्षा, उसके बाद में जो है सुपरवाइज़र का पेपर भी बिल्कुल पास में है, तो थोड़ा ऐसे टाइम मैनेजमेंट का इशू आया था। पर मेरा क्या था कि मैंने ग्रेजुएशन जैसे कंप्लीट की, उसके बाद में जस्ट बाद में जितनी भी वैकेंसीज है वो आ गई थी। अब मुझे क्या था कि टाइम मैनेजमेंट ही सबसे ज़्यादा जो है क्रूशियल रहा उस टाइम पे। मैंने सबसे पहले सिलेबस देखा, सिलेबस के अंदर मैंने उन चीज़ों पे ध्यान दिया कि जो मेरी ऑलरेडी अच्छी थी, जैसे कि ग्रेजुएशन के अंदर मेरे सब्जेक्ट थे, जियोग्राफी था, पॉलिटी था, ठीक है। तो मेरा मुझे ये पता था कि अच्छा ये सिलेबस जो है इतना मुझे आता है। इंडियन हिस्ट्री है तो वो आ, मैंने उस टाइम जो है आईएएस की तैयारी करी थी तो मेरा अच्छे से था। पॉलिटी है तो एम लक्ष्मीकांत है, वो मेरी अच्छे से मैंने उस समय की हुई थी। तो मुझे इतना भरोसा हो गया। और इंग्लिश पे मेरा शुरू दिन से ही थोड़ा सीखने का शौक था, तो मेरा कहीं ना कहीं वो भी अच्छा था। इंग्लिश का जो पोर्शन है वो कहीं ना कहीं मुझे ऐसे I was confident कि अगर मैं थोड़ा सा मैं और दूंगी तो आई कैन डू गुड. तो उसके बाद में मेरे पास में तीन महीने थे। तीन महीने के अंदर मैंने क्या सोचा कि अब मुझे जो है पूरा मेहनत से, मुझे सिर्फ इतना पता था कि इसका ग्रेड पे छत्तीस सौ है और मुझे कोई भी जानकारी इस पोस्ट के बारे में नहीं थी। मेरे सामने सिलेबस था और आई थिंक वही जो है मेरे लिए सबसे ज़्यादा क्रूशियल जो है वो साबित हुआ। मैंने सिलेबस का आ, मैंने मेरे स्ट्रॉन्ग पॉइंट्स देखे कि हाँ ओके ये टॉपिक है, मैं इन पे ऑलरेडी कुछ जानती हूँ और मुझे थोड़ा सा जो है इस पे और कमांड करने की ज़रूरत है। फिर मैंने मेरा जो जो पोर्शन मेरा वीक था, जैसे मेरी हिंदी जो है वो बिल्कुल भी अच्छी नहीं थी, ठीक है, मेरी मैथ की जो प्रश्नावली आती है जैसे प्रतिशत, अनुपात, समानुपात, मुझे ये बिल्कुल भी नहीं आते थे। मेंटल एबिलिटी, रीजनिंग वगैरह दैट इज़ ओके, वो तो कोई भी कर सकता है, बट मुझे पता चला कि मैं बायो की स्टूडेंट हूँ तो मुझे उसमें समस्या आ रही है। मैंने उन चीज़ों का टारगेट जो है वो अलग से सेट किया कि ओके एक अगर पूरा दिन है तो मुझे इतने घंटे तो इस जो कठिन वाला पोर्शन है जो मैं नहीं कर पा रही हूँ मुझे उसको देने हैं। उसके बाद में जो चीज़ें मुझे आती थी उनको भी मैं भूल ना जाऊँ, रोज़ जो है डेली मतलब ब्रशअप हम करते रहें, गो थ्रू करते रहें, थोड़ा उनका रिव्यू लेते रहें, वो मैंने अलग सब्जेक्ट डिसाइड किए, ठीक है। उसके बाद में कुछ सब्जेक्ट होते हैं जहां पर आप बीच की स्थिति में होते हैं, मैंने वो भी डिसाइड किया, उसके लिए मैंने अपना एक अलग से टाइम रखा। तीन मैंने जो है ऐसे स्लॉट्स के अंदर अपना टाइम डिवाइड किया। उसके बीच में इन बिटवीन टाइम होता था, उसके अंदर मैं जो भी ऐसी एक्टिविटीज़ जैसे जो मेरे माइंड के लिए अच्छी हो, थोड़ा मेरे को मेंटल रिलीफ मिले, उसको मैं डिवोट करती थी। ये इसलिए भी ज़रूरी है क्योंकि जब आप पढ़ रहे हो तो आपका शांत होना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। जितना ज़्यादा आप शांत रहेंगे उतना ही आप स्ट्रेस को अवॉइड कर सकते हैं, ठीक है। आप अपने सराउंडिंग जो भी आपका एनवायरनमेंट है उसको बहुत ज़्यादा पॉजिटिव रहें।
रखें। जितना एनवायरनमेंट आपका अच्छा होगा, आपसे खुद से आपको खुद को पॉजिटिव फील होगा, पॉजिटिव वाइब जो है आप फील कर पाएंगे, उतना ही अच्छा आप आउटपुट दे पाएंगे। आपको लाइब्रेरी सूट करती है, जैसे मैंने जब ये परीक्षा की तैयारी करना शुरू करा था तो बच्चे लाइब्रेरी जाया करते थे। फिर अब मेरा ये है कि मेरा लाइब्रेरी में जो है मैं अपना ध्यान एकाग्र नहीं कर पाती हूँ, मेरा इधर उधर कौन सा बच्चा क्या पढ़ रहा है मेरा उसकी तरफ ज़्यादा ध्यान जाता है, कौन आ रहा है, कोई अगर आ रहा है तो उसके पैरों की आवाज़ से भी मुझे मतलब जो है दिक्कत होती है। अगर कोई उठ के जा रहा है तो मुझे ऐसे ध्यान जाता है कि ठीक है ये बच्चा बाहर जा रहा है। तो मैं लाइब्रेरी में जो है सही से, फिर मेरी सिटिंग भी इतनी नहीं है लाइब्रेरी में कि मैं चेयर पे अच्छे से बैठ पाऊँ। कुछ बच्चे किस तरह से पढ़ते हैं वो उनका सबका अलग अलग है। तो मुझे जो है घर पे ही रूम पे पढ़ना बहुत अच्छा लगता था, वो कंफर्टेबल फील करती थी। बट मेरी कुछ फ्रेंड्स है उनको वो लाइब्रेरी में ऐसे मतलब पाँच पाँच घंटे एक साथ बैठ सकती है, उनको वहाँ पर बहुत अच्छा याद होता है। तो वो डिपेंड करता है आप पे, हर इंसान का अलग अलग पर्सपेक्टिव होता है चीज़ों को देखने का, और कितना आप कहाँ पर किस जगह पर कितना रिटेन कर पाते हैं ये भी हमारी जो है अलग अलग इंसान की अलग अलग कैपेसिटी होती है इस चीज़ की भी। तो आप उस चीज़ को अपने अकॉर्डिंग जो है देख सकते हैं। परंतु मैं यही कहूँगी कि आप चाहे पर्यवेक्षक की जो है वो तैयारी करें, चाहे आप सुपरवाइज़र की तैयारी करें, आप जिस भी चीज़ को लेते हैं उसको आप पूरा शिद्दत से करिए, उसमें आप कोई भी कमी मत छोड़िए। आप आपके जो जितना भी आप टॉपिक करते हैं वो टॉपिक एक बार कंप्लीट हो गया, आप अपने फ्रेंड्स के साथ में डिस्कस कर सकते हैं, आप पीवाईक्यू सॉल्व कर सकते हैं। आप जब अपने फ्रेंड्स को कहेंगे कि मेरे से इस टॉपिक पे क्वेश्चंस पूछिए, जब वो पूछेंगे तो आपको पता चलेगा कि आपकी तैयारी का लेवल क्या है। मेन चीज़ तो आप यही रखिए कि जितना भी सिलेबस है उसको टू द पॉइंट करिए, स्पष्ट जो टॉपिक लिखे हुए हैं उन पे ज़्यादा फोकस करें, टाइम को बिल्कुल भी वेस्ट ना करें, इधर उधर क्या हो रहा है वो सब चीज़ें स्क्रॉल ना करें। एक बार सोशल मीडिया ऐप से थोड़े टाइम के लिए जो है वो उसको उनको विराम दें और बहुत ही ज़्यादा हार्डवर्क करिए। तीन चार महीने की बात है, उसके बाद में आपकी पूरी ज़िंदगी जो है वो बदल सकती है। आप किसी और की लाइफ में जो है वो बहुत परिवर्तन कर सकते हैं इन पोस्ट पे आके। अगर आप इस पोस्ट पे आते हैं तो जो छोटे बच्चे हैं उनकी लाइफ में आप बहुत परिवर्तन कर सकते हैं, जो वुमेन्स है उनकी लाइफ में बहुत चेंज कर सकते हैं, उनकी हेल्थ रिलेटेड जो है आप बहुत सारी चीज़ें कर सकते हैं। अगर आप इस पोस्ट पर आते हैं सुपरवाइजर महिला अधिकारिता, तो आप वुमेन से रिलेटेड डोमेस्टिक वायलेंस है उसको कम कर सकते हैं, आप बाल विवाह है वो रुकवा सकते हैं, आप बेटी जन्मोत्सव जो है उसको बढ़ावा दे सकते हैं, जेंडर इक्वालिटी है उसमें आप कंट्रीब्यूट कर सकते हैं। अगर आप पर्यवेक्षक महिला आंगनवाड़ी कार्यकर्ता सीधी भर्ती परीक्षा में आते हैं तो आप जब कार्यकर्ता से पर्यवेक्षक बनते हैं तो आप दूसरों के लिए एक एग्जाम्पल सेट कर सकते हैं कि कोई महिला जो है ऑलरेडी जॉब करते हुए भी आगे कैसे किसी पद पर जो है पहुंच सकती है। आप अपने बच्चों के लिए उदाहरण बन सकते हैं। तो मैं यही कहूँगी कि आप बहुत ही शिद्दत से तैयारी करते रहें। आपकी इन भर्ती परीक्षाओं से रिलेटेड कोई भी सवाल है तो आप कमेंट सेक्शन के अंदर बताइए। Thank you so much.